तो आज मैं आपको सिखाऊंगी कि कैसे आप माइक्रोवेव में डाल तरका बना सकते हो तो उसके लिए मैंने अल्रेडी यहां पे लिया है तूल डाल और मसूल डाल तो मैंने ऐसे वाले कप में हाफ कप तूल डाल और हाफ कप मसूल डाल दोनों मिला के एक कप मैंने टोटल डाल लिया है यहां पे और इसको मैंने एक से दो घंटा सोग करके पानी में रखा था आप चाहे तो और थोड़ा जादा सोग करके रख सकते हो जितना आप डाल को पह अभी मने इसके पानी ड्रेंड कर लिया है इसे कप में द्क क्योंकि ऑख मकंड़ दूख पानी इसको डबल थे जले संदरे सबिक ander कि देखक घ्राशी- errors तो फेले हमने दूख करना हुए द्रका बनाने के लिए यह Insert 1 कप scripture company और मैंने एक microwave safe bowl लिया है हम microwave mode में इसको पकाएंगे तो मैंने दो कब पानी ले लिया है अभी मैं इसमें डालूंगी नमक इसका quantity आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हो और मैं डालूंगी हल्दी पाउडर और आपी हम इसको मिंक्स कर लेंगे तो अब यह मिसको अंदर डालेंगे और डाल को पहले बॉइल करेंगे अभी हम इस बोल को माइक्रोवेव के अंदर डालते हैं तो माइक्रोवेव मोट पे 900 वाट्स जो की मेरे ओविन का मैक्सिमुम पाउर लेविल है तो 900 वाट्स पे मैं दाल को 20 मिनिट के लिए माइक्रोवेव मोट पे बॉयल करूंगी और आफ्टर 10 मिनिट इसको थोड़ा हम लोग च कर लेते हैं तब इस पूंसे हम इसको थोड़ा ढाल को स्माश कर लेंगे डाल ऑल्मोस्ट बॉयल होई गया है और पूरा पानी भी सोख हो चुका है तो इसमें हम और थोड़ा पानी पानी करेंगे यह जो सेम कप लिया था मैंने और उसी कब में हाफ कप पानी में और इसको हम फिर से एक बार मिक्स कर लेते हैं और मैं स्पून से ही इसको डाल जो है अच्छे से स्मैश कर दूंगी ताकि एक सिल्की स्मूथ टेक्शर आ जाए तो अभी हम इसको एक साइड में रख देते हैं और डाल तर्का के लिए तरका के लिए रखा है तो मैंने और एक माइक वेवस से बोल लिए अब ही मैं इसमें डालूंगी उयल मैं यूज कर्यू मस्टर्ड ओल अराउंड तू तू त्री टेबल स्पूम और अभी इसमें मैं स्पाइस डालूंगी हाफ एक ऐसे वाला एक टेज पत्ता बे लीफ और फिर मैं इसमें एक रेड ड्राई चिली इसको डाल दूंगी और फिर मैं डालूंगी जीरा स्पेशली जो बैचलर्स है उनके लिए रेसेपी बहुत है जर्ट से विताउट गैस बन जाएगा या फिर अचाना गैस खतम हो जाए तो भी माइक्रोवेव यूज करके बना सकते हो रेस्टोरेंट जैसा डाल तरका तो अभी इसमें मैं डाल रहे हूँ गार्लिक क्लोफ्स म अब चाहे तो पेस्ट भी यूज कर सकते हो और मैं डालूंगी एक छोटा ओनीयन स्मॉल साइज का ओनीयन मैंने चॉप कर लिया है उसको इसमें डाल देंगे और फिर मैं डालूंगी एक हाफ मैंने टमाटर लिया है वो और एक ग्रीन चिली को मैंने दो स्लाइसिस कर लिये हैं अभी मैं इसमें एड करूंगी थोड़ा नमक जीरा पाउडर यह जो स्पाइसिस के क्वांटिटी है आप अपने हिजाब से एड कर सकते हों थोड़ा रेड चिली पाउडर कोरियंडर पाउडर और थोड़ा हल्दी हल्दी हमने अल्रेडी डाल बॉइल करते टाइम एड किया था तो ज्यादा अभी आइड नहीं करना है अभी हम इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे अभी हम इसको माइक्रोवेव करेंगे फॉर फोर मिनिट तो अभी हम ये तर्का का जो मसाला है उसको माइक्रोवेव करेंगे तो अभी 900 वाट्स पे फोर मिनिट के लिए मैं माइक्रोवेव मोट को यूज़ करके इसको पका लेंगे तो चार मिनिट हो चुका है हम जो तर्की का जो मसाला है उसको निकाल लेते हैं और चिक कर लेते हैं तो आप देख सकते हो जो टमाटर है वो अच्छे से स्मैश हो गया है और ओनियन और ये जो ग्रीन चिली सब कुछ अच्छे से फ्राई हो चुका है तो अभी हम इसको डाल में मिक्स करेंगे तो अभी हमारा डाल में निकाल लिया है अभी इसमें हम तर्का एड करेंगे और आप अच्छे से डाल को समैश कर लेना हो सकता है है किًर 20 मिनिट में आपका मेरे से डिफरेंट हो सकता है उसके पावर लेवल भो भी हो सकता है तो मेरा डाल तो 20 मिनिट में पक गया हो सकता है आप 3 मिनिट और रख ले अभी मैं इसमें और थोड़ा पानी एड़ करूःगी ज्यादा नहीं है तो यह तो ready है अभी हम ने जो तरुका बनाया है उसको add करते हैं अभी हम उसको mix कर देते हैं तर्के के साथ तो अभी हम इसको फिर से microwave में डालेंगे और चार मेनिट के के लिए टर्चे के साथ इसको पकाऑंगे तो ये ज repertoire स्टेप है इसमें हम इसको कफे करके पकाएंगे पिछले दौ स्टेप में हमने इसको अमकवर क करके मतल उसके पकाया अभी हम इसको एक मैंने ग्लास प्लेट लिया है उससे कवर कर लेंगे और फिर चार मिनिट के लिए इसको माइक्रोवेव मोड पर पकाएंगे चार मिनिट हो चुका है हम दाल को निकाल लेते हैं तो मैं आपको दाल का टेक्श्चर दिखा देती हूँ बहुत ही थिक स्मूज्ट सिल्की साच टेक्श्चर यह बन गया है बहुत ही यमी लग रहा है लगी नहीं रहा है कि माइक्रोवेव में बना है घी गरम मसला एड़कर करने के बाद हमें इसको कवर करके थूरा दिर रख देंगे फिर आप इस दाल तरके को रोटी के साथ या चावल के साथ एंजॉय कर सकते हो अगर यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना मत भूलिएगा और हभी अन्मी को फेस्बूक इंस्ट्रक्राम में फॉलो कीज अगले वीडियो तक बबाए